मैं कहे दे रहा हूँ मेरे लाला और लाली जिस प्रकार से तो तेरी पढ़ाई कर रहा है जिस प्रकार से आप आपकी पढ़ाई कर रहे हो आप आपकी 10th examination जो की 2025 में मार्च के महने में एकमेडेट होने वाली है उसमें आप आपके board examination बरबाद कर दोगे आप सभी को बता है students महाराश्ट्रों में एप्रिल के महने से हमारे 10 standard vacation जिसको हम कहते है वो हर एक school में शुरू हो जाते है एप्रिल चले गया एप्रिल में जून जुलाई चार महने आपने पूरे के पूरे बरबाद कर दिये आप सही में खुद को टैली करके देखना कि भई मैं दिन में से कितना efforts लगा रहा हूँ ठीक है कोई-कोई बच्चे बोल रहे भईया school का काम ही इतना होता है भईया tuition का load होता है भईया tuition में unit test है भईया school में unit test है हम हमारी self study कप करे हम ये कप करे हम वो कप करे देखो students मेरे पास ऐसे हजारों नहीं लाखों examples है अब आप बोलो के भईया लाखों examples कैसे students पिछले तीन सालों से जी हाँ पिछले तीन सालों से महाराष्ट्र बोर्ड के जितने भी students है वो सभी के सभी भईया को जानते हैं और उन सभी को analysis करने के बाद ही मैं ये वीडियो बना रहा हूँ मेरा इस वीडियो का end तक यही एक particular aim होगा कि भई आप जो जिस प्रकार से पढ़ाई कर रहे हो फिलाल के समय पे वो आपको कही न कही बरबादी के जगे पे लेके जाएगा आप बोलो के भीया आप हमको फालतु में डरा रहे हो डरा नहीं रहा हूँ मैं आप सभी को एक reality check दे रहा हूँ आप सही में students दिल पे हाथ रखके बोलो कि क्या सही में आप जितना efforts लगाना चाहिए क्या आप उतना efforts लगा रहे हो आपके जैसे suppose for example आपके अगर मैं ममी पापा का example ले लूँ आपकी ममी रोज सुबह उठकी है अगर किसी की housewife होगी ममी तो रोज सुबह उठकी है आपके लिए टिफिन बनाती है फिर दूफेर को आने के बाद आपको खाना खिलाती है ट्यूशन के लिए ready करती है ready in the sense के आपको खाना खिलाती है बैग वगेरा भी कोई-कोई बच्चे होंगे जिनके अभी भी मम्मी पपा बैग वगेरा भर के देते होंगे आने के बाद बच्चा थक खार के आया है तो उसको आपस नाश्टा करके देना फिर आप नाश्टा अगर मन का नहीं बना तो आप उन पे चीड़-चीड करते हो आप उनको उल्टा सीधा कह देते हो मोबाइल पर बैठे रहते हो एक काम नहीं सुनते उनका आप यू आप तो डू यू जस्ट आफ तो अपको बस पढ़ना है मतलब पढ़ना है रहको सुटेंज में यह नहीं बोलूंगा कि आप एक पाइटिकुलियर टायम टेबल बना लो दिन में से चार घंटा पढ़ो मन्डे को यह करो Tuesday को यह करो Wednesday को यह करो नहीं उससे घंटा कुछ नहीं होता है जब तक एक शंसे और रियाइलिटी नहीं आती कि नहीं I have to take charge of my new life मारे को अभी जो भी मेरे आने वाले जो भी मेने है boards examination तक जैसे कि august, September, October, November, December यह जो पाच मेने है इन पाच मेनों में साला मेरे को मेरे पूरे एफट्स लगाने है पूरा पोटेंशल लगा देना है जो होगा जो रिजल्ट आएगा वो देखे जाएगा जैसे आप सभी को पता है शुडेंस श्री कृष्ण भगवान भी कहते है निश्वल कर्म करो निश चैप्टर का टेंशन लेके बैठता हूँ यह नहीं सोचते हो कि भई मैं एक एक चैप्टर को डील करता हूँ देखे जाएगा तीन होए तो हुए नहीं होए तो नहीं होए बट दो चैप्टर तो भी परफेक्ट करूँगा मैं आज इस वीडियो में वही चीज आप सभी क को रखता हूँ इस वीडियो में मैं यह नहीं बताऊंगा कि टॉपर्स क्या करते हैं इस वीडियो में यह बताऊंगा कि टॉपर्स क्या नहीं करते हैं जिनके वज़े से वो टॉपर बनते हैं यह चीज़े हमेशा ध्यान में रखना सबसे पहली चीज है students आप सभी को consistency नह उटके जा रहे हो, that means you are consistent to your school, उसी प्रकार से students self-study को समय निकालना पड़ेगा, self-study करना पड़ेगा, ठीक है, अगर आप self-study नहीं कर रहे हो, तो जाहिर से बात है, आप कही ना कही, आप बहुत बड़ी mistake कर रहे हो, अभी जाहिर से बात है, कुछ-कुछ offline classes में self-study भी क आरने को बोज़ते है, learning के लिए समय दिया जाता है, match के solving के लिए समय दिया जाता है, लेकिन बहुत सारे classes ऐसे भी होंगे, जहापे आप जा रहे होंगे, वहापे जैसे school में चलता है, वैसे ही periods हो रहे है, वैसे हो रहे, मेरे offline class में वैसा नहीं है, मैं students को अगर एक particular चीज Saturday को school को गुटी मार दो, नहीं तो tuition में अगर कुछ चीज़े आपको नहीं समझ रही है, so be honest with yourself, online पे बहुत जादा content है, आप offline classes छोड़ सकते हो, जितना भी चीज़ें वो गया है, इस मेले तक का उतना छोड़ दिया, घर पे आके आप आपकी self study कर सकते हो, क्योंकि at the end students self study म आईने रखेगा, यह चीज़े ध्यान में रखना, you have to be consistent on that, ऐसा नहीं है कि आप एक दिन 8 घंटे पढ़ाई कर रहे हो, दूसरे दिन एक ही घंटा पढ़ाई कर रहे हो, आप एक एक दिन पढ़ाई करो, हफते में से 7 दिन एक एक दिन पढ़ाई करो, that will matter the most, second चीज़े students, बच्चों को यही नहीं मालूम होता है कि भई सहाब उनका portion क्या है, ठीक है, उनका portion क्या है, भई मेरे हर digest के पीछे, PYQ में आपको पूरा portion दिया जाता है, कौन सा question कौन से mark को आता है, बच्चे बोलते भई हिस्ट्री जोग्रफी में marks ही नहीं आते, अरे तेरे को अगर म reality बोलू न, तु बिना question answers करे भी, हिस्ट्री में 20 mark ले सकता है, जोग्रफी में 20 mark ले सकता है, मैं वो वीडियो बना दूँगा, आने वाले समय में बना दूँगा, मतलब कि कोई अगर नमूना बच्चा भी होगा, तो fill in the blanks, correct, wrong pair, odd pair, जो भी होता है, true or false, और उसके बाद हमारे passage, यह अगर 4-5 भी चीज़े कर ले न, तभी भी आप 40 में सब 20 mark लोगे, भाईया की guarantee है, पिछले साल में ने मदद किया है, पिछले साल में रिवील किया, यह सब चीज़े, चो सबसे पहले तो portion समझ के लो, और उस portion के बाद, कौन से chapter को सबसे ज़्यादा weightage है, वैस at the same way weightage की series लाने वाले है, तो यह चीज़े प्लीज एन में रखना कि आपको consistent रहना है, आपको portion को complete करना है, at the same way students में बच्चों को हमेशा बोलता हो, 100 बार बोल रहा हो, आपको भी बोल रहा हो, you have to follow the 80-20 rule, 80 और 20 रूल आपको follow करना है, 80 और 20 रूल क्या होता है, वापस एक बार बोलता हो, अगर आप दिन में से 2 घंटा self-study कर रहे हो, 120 मिनिट अगर आप self-study कर रहे हो, continuous करना है, बीच में वाश्रूम आ गया, भई, आईये हो गया, भी या वो गया, कुछ नहीं, फालतुपना नहीं करने का, 120 मिनिट अगर आप कर रहे हो, तो timer लगा के करो, आपके सामने भी आपको समझ में आएगा, कि साना मेरा grasping power कितना है, खुद को target तो देखे देखो, खुद को बोलना भी 100 मिनिट से मेरे पास, तो 100 मिनिट में मैं कुन से question answers solve कर सकता हो, कितने question answers learn कर सकता हो, खुद के grasping power पे focus करने की कोशिश करो, अगर आपकी grasping power कम है That means, आप social media पे जादा बैठ रहो, आपका retention time कम हो गया है, social media पे बैठे, 60 second का real देखे, 60 second का real देखे, 30 second का real देखे, 45 second का real देखे, क्या होने वाला है, गंटा कुछ नहीं होता हो, real देखे, देखे This is not your age to get into this particular trap, आपका students life है, यह आपका सबसर पहला priority यह है, कि हम हमारे study पे focus करें, हम हमारे मन चाहे marks, हम लाके दे हमारे parents को, जिससे की हमारे parents को भी लगे कि भई, मेरा लाला, मेरी लाली, मेरे को आगे चलके future में proud feel करवाएगा अगर यह नहीं होने वाला है, तो जाहिर सी बात है, मनुष्य जीवन में आके कोई भी फाइदा नहीं है, हर एक particular पढ़ाओ पे students, आपको वो particular gap feel करना होता है जैसे की for example, आप बचपन में थे students, तो आप खेलते थे, कूटते थे, आप बालिश पना करते थे तो आपको कोई नहीं बोलता था but at certain age, आपको study पे focus करना ही पड़ेगा, मतलब करना ही पड़ेगा, तब जाके आप evolve होने वाले हो, समझ में आरा है चीज़े कोई-कोई शायर इससे agree नहीं करेगा, but हर एक इनसान के life के phase में, he or she has to fit in that particular gap आपको gap fill करना ही होता है, वो priority set करनी ही होती है, अब आप 20s में आपके, मतलब 20 years से लेगे 30 years में आप ये नहीं बोल सकते हो कि मैं खेलते ही रहूंगा जिन्दगी बर आपको जिम्यदारी लेनी ही पड़ेगी, क्योंकि आपके parents की उमर बढ़ रही है, जिस प्रकार से आपके parents की उमर बढ़ रही है, it is your responsibility to give them a particular lifestyle that they deserve, जो आपके लिए उन्होंने जो महनत किये, जो शिदत किये, वो, आपको क्या करना है, आपको बस पढ़ा ही तो करना है, ऐ उनको तुमारे घरवाले, जा बेटा बाजी पाला बेच किया, जा बेटा, क्या मोलते है, बाजों में construction चल रहा है, पोते उठा, उनको बस और बस आप से पढ़ाई चे, मैं ये नहीं मोटरों की social media बन करो, snapchat बन कर दो, instagram बन कर दो, फालाना डीकारा बन कर दो, नहीं, करो आपका लाइफ है, आप यंग हो अभी, आपको ये चीज़े करनी ही, करनी भी पड़ेगी, नहीं तो आपको FOMO मिस होगा, fear of missing out, करो यार, कोई दिक्कत नहीं है, बड़ी मैनेज भी तो करते आना चाहिए, नहीं तो बस time pass ही करे जा रहे हो, बाबू शोना, जादू तोना सिंस्ता चैटिंग ही करे जा रहे हो, ठीक है, उसका reply नहीं आ रहा है, यह नहीं हो रहा है, मैरे को messages आते हैं, मैं relationship में फच गया हूँ, ठीक है, मैं मेरे crush को लाकर प्रपोस कर दूँ गया, मैं क्या उलते, which is मैं message दालू या नहीं दालू, उसके लास सिंदेग देखके मैं बंदे से बंदी से attach हो चुका हूँ, अभी मेरे पढ़ाई में मननी लग रहा है, यह क्या है यार, ठीक है, you have to be a particular, मतलब देखो, student हो, तो student की सबसे पहली priority यह है, कि आप पढ़ाई पे focus करो, बाद में सभी चीज़ आएंगी, जब आप आपके degree वगेरा hold कर लोगे, फिर money should be the priority, फिर health should be the priority, फिर बाकी के चीज़े should be the priority, फिर जब आप settle हो जाओगे, तो family should be the priority, फिर money should be the priority, फिर health should be the priority, बतलब यह चीज़े होती है, you have to set a priority at some point of time, समझ में आ रहा है, ठीक है, उसके बाद जो students है, सबसे fourth point, जो last point होगा हमारा जो सबसे important है, वो है PYQs, बच्च पिछले साल लगभक 70% से 75% ये पेपर, PYQ के basis पे बना था, कुछ ना कुछ questions ये PYQ से related थे पिछले पास साल के पेपर, आप बोलोगे भहिया, ऐसी कौन सी बुक है, जिसमें हमको सभी के सभी पिछले पास साल के पेपर मिल जाए, 2005 निए 6 साल के, 2019 से लेके तो 2024 तक के, मे जिसमें students आपको Marathi के लिए, Marathi semi students जो होंगे, जिनकी class होगी, at the same way, जो English medium के students होंगे, उन सभी के लिए, English medium के students की बुक ये वाली है, निली कलर की, और अगर मैं Marathi या फिर semi medium की बात करूँ, तो उनके लिए ये बुक है, इसमें students आपको SST से लेके, English, Maths, Science, तो उसके Marathi, फिर Hindi, फिर Sanskrit, हर एक subject के students आपको 2019 से लेके तो पिछले साल, पिछले मतलब ये साल तक के, 2024 के March तक के पूरे के पूरे papers मिलेगे, पेपर ही नहीं, लाला उसके साथ तेरे को उसका solution भी मिलेगा, और solution ही नहीं students, उसके साथ तुमको 3-3 sample papers भी मिलेंगे, जो की solve किये वाले होंगी, मतलब अधर तुमने अगर ये बुक से भी पढ़ाई कर ली, boards के end तक, मतलब ये बुक आपने खरिद ली, और बस इसमें से पढ़ाई कर रहे हो, question answers learn कर रहे हो, चीज़े समझ के ले रहे हो, तो मैं guarantee के साथ एशॉरीटी करता हूँ, 75-80% आपके मिलेंगे, मतलब म सबी बच्चों ने बुक्स पर्चेस किये थे, ठीक है, जो अच्छे बुक है, वो मैं आपको recommend कर रहा हूँ, PYQs है students, PYQs मतलब previous year question papers होते है, Oswal publishers के तरह से 75-80% आपको मिलेंगे, मतलब मिलेंगे, अगर आप ये बुक पूरी शिदत से follow करोगे, मतलब एक-एक question इसमें स आप खुझ से solve कर पाऊँ, ठीक है, so link मैं description में दे रहा हूँ, जल्दी से जाके purchase कर ले रहा है, बाद में इसकी price increase हो जाती है, तो links are in the description, जो cover वाले books है, English medium की blue है, semi medium की brown color की है, तो ये books आप purchase कर सकते हो, links are in the description, Okay, so I hope students, आप सभी को समझ में आया है, give your best मेरे लालाज और लालीज, भहिया आपके साथ है, ये जो 2025 का जो board examination ही है, हमारे life का सबसे यादगार board examination रहेगा, ये भहिया की guarantee है, क्योंकि आप मेरे साथ अभी इस journey में आ चुके हो, और पिछले साल के बच्चों को जाके पूछ लेना की भहिया ने, इस journey को 2024 के जो बच्चे थे, उनको कितनी आदगार बनाई थी, और 2025 will be the one of the biggest year for us, बहुत बड़ा सार होगा हमारे लिए ये, ठीक है, so on that particular note, I hope this video is very much valuable for you, देखो ये वीडियो पूरा raw लक्र रखा है मैंने, इसमें कोई भी चीज ऐसी नहीं है, कि मैं म चीज मैं आपको समझा रहो, जो चीज आपसे हो सकती वो चीज है, I hope students, जो जो points मैंने बोले है, वो सभी ने आपने note down करके रखा है, और उस चीज पे, आप जो है, which is, क्या करोगे, अमल करोगे उस चीज को, execute करोगे, क्योंकि without execution, nothing will happen, बोल तो मैं दूंगा, बट अगर आ Snapchat, Telegram, बगेरा बगेरा, you can also go and check out, if you have any doubt, you can message me there, till then, मचादे रो, फोर्ते रो, बै अवरीवन, टेंशन लो मत भाहिया, आपके साथ है, नहिया पार करवाएंगे, वाई पिर्वेन, अजे भाहिया, is here, till then, peace, out.